डिलिवरी के बाद महिलाएं सारा दिन बच्चे की देखभाल में लगी रहती हैं जिसकी वज़ो से खुद के लिए वक्त ही नहीं निकाल पाती प्रेग्नेंसी में कई तरह के हॉर्मोनल बदलाव होते हैं जो कई समस्याओं को बढ़ा देता है डिलिवरी के बाद चुनोतियां और भी जादा बढ़ जाती हैं बच्चे का खयाल रखने में महिलाओं को रात रात भर जागना पड़ता है जिससे उनकी नीद पूरी नहीं होती है और शाररेक और मानसेख थकान बनी रहती है इसलिए डॉक्टर महिलाओं को प्रेग्नेंसी के बाद अपना खयाल रखने की सलाह देते हैं डिलिवरी के बाद बोड़े दिमाग और स्किन पर फोकस करने की सलाह दी जाती है वही डिलिवरी के बाद महिलाओं को क्या कुछ करना चाहिए वो भी आपको बता देते हैं दिखे शरीर को सही तरह से आराम दे, नेंद की कमी न होने दे, दिन में जपकी ज़रूर ले शरीरिक और मानसिक सेहत का खास खयाल रखे, बच्चे का खयाल रखने और घर के कामों में फैमली की मदद करे डॉक्टर्स की माने तो डिलिवरी के बाद महिलाओं को ब्रेस्ट फीडिंग करवाना पड़ता है ऐसे में उन्हें पोश्टिक और संतुरत आहार देना चाहिए खाने में फल, सबजियां, साबुतनाज, लीन प्रूटीन, हैल्दी फैट्स शामिल करना चाहिए आयरन, कैलिश्यम, विटमिन डी और ओमेगा 3 फैटी आसेट जैसे पोशक तत्वों से भरपूर चीज़े ही खाए वही मा बनने के बाद कई चीज़े बदल जाती है रूटीन ऐसी हो जाती है कि स्किन केर को भी नजरंदास करना पड़ता है जिसे स्किन डल दिखने लगती है त्वचा को तरो ताजा और चमकदार बनाने के लिए सिंपल स्किन के रूटीन फॉलो करें स्किन की रोजाना सफाई करें मौशराइजिंग का खयाल रखें और धूप से बचाएं डल स्किन को हाईट्रेट और अच्छा बनाने के लिए विटमेंसी, निया सिनिमाइड और सेरामाइड से भरपूर मौशराइजर्स चुने साथी गुलाब जल, चाय के अर्क और अलोवेरा फेस मास्क का इस्तमाल भी कर सकती है शाम में तुचा की बनावट को बहतर बनाने के लिए रेटिनॉल बेस्ट क्रीम या हाईट्रेटिंग सीरम लगा सकती है नई मा को अपनी बोड़ी हाईट्रेट रुखनी चाहिए, शरीर को पानी की कमी से बचाना चाहिए और हर दिन भरपूर पानी पीने से कई समस्त्याएं दूर करनी चाहिए इस स्किन चमकदार बनती है और ओबरॉल हेल्थ में सुधार होता है फिलहाल आज के लिए इस वीडियो में इतना ही और भी ऐसी स्टोरीज को देखने के लिए आप जुड़े रहे हमारे साथ तब तक के लिए नमस्कार